Hello my dear students, welcome back to my YouTube channel SV study classes पर। सो माय डियर स्टूडेंट, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं class 12 Physics के बारे में। किसके बच्चों? फिजिक्स के बारे में। class 12 Physics का एक वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर जो है chapter नंबर 9, जिसका नाम है किरण प्रकाशिकी एवं प्रकाशिक यंत्र। ये पूरा चैप्टर आपके Board exam में नौ से आठ से नौ या फिर दस नंबर तक का Board exam में आता है। दस नंबर का आ सकता है, नौ नंबर का आ सकता है या आठ नंबर के क्वेश्चंस इस चैप्टर से आपके Board exam में आते हैं। और आपके Board exam 2024 में अगर आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे हैं Board exam 2024 की, तो इस चैप्टर से भी आठ से नौ या फिर दस नंबर के क्वेश्चंस आपके Board exam में आएंगे। तो इसीलिए चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस पूरे अध्याय को, पूरा अध्याय सिर्फ एक ही वीडियो में हम लोग ख़त्म करने वाले हैं। पूरे अध्याय के जो भी महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न हैं या फिर अति लघुत्तरीय प्रश्न हैं या फिर हमारे इसके जो सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं न्यूमेरिकल्स हैं या फिर लघुत्तरीय प्रश्न हो गए या फिर डेरिवेशंस हो गए या फिर दीर्घ उत्तरीय या इन्हीं को हम विस्तृत उत्तरीय प्रश्न कहते हैं। इन सारे क्वेश्चंस को आज के इस वीडियो के अंदर ही हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो इतना इंपॉर्टेंट है कि बच्चों आप बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को ध्यान से देख लेना, क्योंकि पूरा अध्याय जो है ना एक वीडियो में ख़त्म कर देंगे हम। एक एक चीज़ को समझ लेना, जो भी इंपॉर्टेंट डेरिवेशंस हैं उनको हम समझा देंगे, पढ़ा देंगे, बता देंगे, और जो भी न्यूमेरिकल्स हैं उनको लगवा देंगे, बहुविकल्पी प्रश्न आपको बता देंगे। बस आप इतना अगर पढ़ लोगे ना तो इस अध्याय में इससे अलग नहीं आएगा। आप चाहे किसी भी पेपर को उठा के देख लेना, ठीक है बच्चों। तो आइए एक एक क्वेश्चन को बिल्कुल ध्यान से, इत्मीनान से समझते हैं और आप लोग कॉपी पेन लेकर बैठ जाइए, ठीक है बच्चों। तो आइए फर्स्ट क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की। तो माय डियर स्टूडेंट, मेरे पास जो पहला क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, कहता है यदि किसी माध्यम से, यदि किसी माध्यम से निर्वात में, यदि कोई माध्यम है उसी से किसमें निर्वात में संपूर्ण आंतरिक परावर्तन, संपूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए क्रांतिक कोण का मान, क्रांतिक कोण जो है वो तीस अंश है, तो माध्यम में प्रकाश का वेग क्या होगा, यानी कि जो माध्यम होगा उसमें प्रकाश की चाल कितनी होगी। तो मैंने आपको बताया था प्रकाश की चाल को हम डिनोट करते हैं सी से, और सी इक्वल टू होता है वन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर नाइन। सॉरी, यहाँ पर देखिए आप समझ लीजिए, हाँ वन पॉइंट फाइव दिया गया है, समझिए एक बार, ठीक है। तो आप लोग समझ रहे होंगे कि ये सी का मान दिया गया है। तो बच्चों मैंने अगर आपको बताएं कि तो सी का मान कितना होता है, तीन गुणे दस की घात आठ होता है, ये हमारा सी का मान होता है, प्रकाश की चाल होती है, जो किसमें होती है, वायु में प्रकाश की चाल होती है बच्चों। किसमें होती है, वायु में प्रकाश की चाल होती है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। यहाँ पर निर्वात की बात कर रहा है तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो दूसरा है, 1.5 पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। याद रखेंगे ना, क्योंकि हमने इससे पहले यही क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करवाया था, तो बच्चों वहाँ पर कह रहे थे कि सर सी का मान तीन गुणे दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। इस क्वेश्चन को आप समझेंगे तब आएगा 1.5 मीटर पर सेकेंड हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर दो क्या कह रहा है, और एक क्वेश्चन इसीलिए क्योंकि कंफ्यूजन है इसीलिए कई बार Board exam में आया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कह रहा है, यदि सघन माध्यम में, यदि किसी सघन माध्यम में आपतन कोण जो है वो क्रांतिक कोण के बराबर है, आपतन कोण है वो क्रांतिक कोण के बराबर है, तो आपतन कोण का मान क्या होगा? तो आपतन कोण का जो मान होगा वो क्या होगा अगर वो क्रांतिक कोण के बराबर है? अगर वो क्रांतिक कोण के बराबर है तो आपतन कोण का मान कितना हो जाएगा बच्चों, 90 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। और एक क्वेश्चन भी कई बार Board exam में आ चुका है, आप देख लेंगे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है एक तरीके से पूरा न्यूमेरिकल ही समझिए। दो लेंस जिनकी क्षमताएं पाँच डायोप्टर तथा तीन डायोप माइनस तीन डायोप्टर हैं, संपर्क में रखे हैं, संयुक्त लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए। तो आप समझिए इसको न्यूमेरिकल है, लगाना पड़ेगा। देखिए हमने एक आपको सूत्र इक्वल टू आप होता है P equal to P one plus P two, ये P one plus P two plus P three, यानी कि जितनी भी पावर यानी कि क्षमता है उसको पी से डिनोट करते हैं पावर, ठीक है। तो अगर हम पी का मान निकालेंगे तो पी वन बराबर दिया गया पाँच प्लस और पी टू का मान दिया गया माइनस के तीन, दिया गया नहीं दिया गया, ठीक है। अगर हम पी इक्वल टू निकालेंगे प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, यानी कि पाँच माइनस तीन इक्वल टू टू आ गया, इक्वल टू कितना आ गया दो, ठीक है। एक हमने सूत्र पढ़ा था और क्या पढ़ा था, पी इक्वल टू होता है वन अपॉन एफ, ए किस में होता है, मीटर में होता है, ठीक है, ऐसा होता है। अगर हम इसको सेंटीमीटर में करते थे तो क्या करते, ऊपर सौ होते थे, ठीक है। तो P equal to one upon सौ अपान एफ होता है, ठीक है। अब हमें इसमें चाहिए क्या, फोकस दूरी चाहिए, तो एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा, इधर देख लीजिए, F equal to one one upon hundred upon P हो जाएगा, हंड्रेड अपॉन पी हो जाएगा। अब पी का मान आया है दो, अगर दो को हम सौ से काटेंगे तो आ जाएगा फिफ्टी, और ऐसा हमें फिफ्टी किस में दिया गया है, अगर फिफ्टी दिया गया ऑप्शन नंबर दो पहले में, तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर यहाँ पर आप समझेंगे कि सर मीटर और सेंटीमीटर में कैसे, आप देखिए अगर हम पी को, अगर हम यहाँ पर एक रखते ना, अगर मीटर रखते, चलो यहाँ पर हमने सेंटीमीटर में चेंज नहीं किया, मीटर रखा, तो वन अपॉन दो हो जाता, पी का मान दो है, ठीक है। एफ इक्वल टू यहाँ से देखिए तो क्या होता है, दशमलव लगाते फिर जीरो बढ़ाते, पाँच दूनी दशमलव पाँच आता है, और ऐसा ऑप्शन में कहीं पर हमें दिया गया नहीं है, तो हमें सेंटीमीटर में ही ऑप्शन निकालना पड़ता है, क्योंकि सारे मान जो देखिए यहाँ पर सेंटीमीटर में दिए गए हैं, इसीलिए हमें सेंटीमीटर में निकालना पड़ता है, ठीक है बच्चों। समझ में आ गया न्यूमेरिकल, इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है, आप उसको ध्यान से समझ जरूर लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट न्यूमेरिकल देखिए, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार क्या कह रहा है, देखिए कह रहा है किसी प्रिज्म से गुजरने पर, यदि किसी प्रिज्म से गुजरने पर निम्नलिखित में से किस रंग का, किस रंग के प्रकाश का विचलन अधिकतम होगा। यानी कि अगर यहाँ पर जो रंग दिए गए हैं इनमें से किस प्रि किस रंग का जो विचलन है वो सबसे अधिक होगा। तो अगर हम बात करें लाल रंग, बैंगनी रंग, नीला रंग और हरा रंग, इनमें से सबसे ज़्यादा विचलन किसका होता है, तो वो सबसे अधिक अगर विचलन होगा किसी का तो बैंगनी रंग का होगा। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखिए, मनुष्य की आंख के लिए नेत्र लेंस का अपवर्तनांक कितना होगा, होता है या होगा। मनुष्य की जो आंख होती है उसके नेत्र लेंस का जो अपवर्तनांक यानी कि एन होता है, एन, ठीक है, वो कितना होता है। तो बच्चों एन हमारा कभी-कभी लिखा मिलेगा 1.5, ठीक है, तो ऐसा, या फिर एन इजुकल टू होता है 1.444, ठीक है, तो दो वैल्यू, तो इसको हम 1.5 भी मान सकते हैं, 1.4 भी, तो ऐसा ऑप्शन हमें दिया गया तीसरे में, तो तीसरा ही हमारा सही होगा, याद रखेंगे। ठीक है, समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को छोड़ के, अब हम बात करते हैं वेरी शॉर्ट आंसर टाइप, यानी कि हिंदी में कहते हैं अति लघुत्तरीय प्रश्न। अति लघुत्तरीय प्रश्न में एक क्वेश्चन दिया गया, विचलन कोण क्या है, कि विचलन कोण क्या होते हैं, इनके बारे में बताना है। तो देखिए प्रिज्म पर आपतित किरण की, यदि कोई प्रिज्म है उस पर कोई आपतित किरण की जो दिशा होती है तथा अपवर्तन के पश्चात उसका जो अपवर्तन होगा उसके पश्चात निर्गत किरण की दिशा के बीच में जो कोण बनेगा ना, उसे ही हम विचलन कोण कहते हैं, याद रखेंगे। ठीक है, इसी प्रकार से नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कहता है कि स्वस्थ आंख का निकट बिंदु कहाँ होता है, कितनी दूरी पर होता है। ठीक है, स्वस्थ आंख का निकट बिंदु 25 सेंटीमीटर की दूरी पर होता है। अगर यहीं पर निकट बिंदु है, अगर यहां पर होता है दूर बिंदु, तो वो कहां पर होता है, वो बच्चों होता है अनंत पर। कहां होता है, अनंत पर, याद रखेंगे। ठीक है बच्चों, कभी-कभी पूछ सकता है आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन दिया गया है, वो कह रहा है आंख की समंजन क्षमता से क्या तात्पर्य है, यानी कि मानव नेत्र की जो समंजन क्षमता होती है वो क्या होती है। देखिए मानव नेत्र की समंजन क्षमता के बारे में आप समझ लीजिए। देखिए मानव नेत्र की समंजन क्षमता क्या होती है, हम और आप अपनी इच्छा के अनुसार कभी दूर की वस्तु देखते हैं, कभी पास की देखते हैं और उसको देख पाते हैं ना। अगर किसी कोई दोष होगा ना तो आप नहीं देख पाएंगे, या तो दूर की दिखेगी या तो पास की दिखेगी, स्पष्ट नहीं दिखेगी। ठीक है, तो अगर हम लोग अच्छे तरीके से पास और दूर की जो दोनों वस्तुओं को देख पाते हैं ना, हम देख रहे हैं इस समय कॉपी पर और अपने स्टूडियो की तरफ बाहर भी देख रहे हैं ना, तो इसको देखने की जो क्षमता होती है, नेत्र लेंस की जो हम फोकस दूरी को कम या ज़्यादा करते हैं, इसी क्षमता को ही मानव नेत्र की समंजन क्षमता कहते हैं। जैसे कि आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, आपको कोई बाहर दिख रहा है उसको भी देख सकते हैं, तो आपकी मानव नेत्र की जो समंजन क्षमता है वो कम ज़्यादा हो रही है ना, इसी जो क्षमता होती है, इसी कम ज़्यादा करने की जो क्रिया है उसे ही समंजन क्षमता कहते हैं। समझिए, आवश्यकता अनुसार नेत्र द्वारा, आप आवश्यकता अनुसार नेत्र द्वारा नेत्र लेंस की फोकस दूरी को कम या ज़्यादा करने की क्षमता आंख की समंजन क्षमता कहलाती है, ठीक है, इस तरीके से लिखा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपवर्तनांक तथा क्रांतिक कोण में संबंध लिखिए, यानी कि अपवर्तनांक के और क्रांतिक कोण में हमें संबंध बताना है। तो हमने अपवर्तनांक एन इक्वल टू एक सूत्र पढ़ा था वन अपॉन साइन सी, ठीक है। लेकिन फिर बात आती है यहाँ पर साइन सी, सी क्या है, वहां पर सी बच्चों क्या था, क्रांतिक कोण ही था। तो यही संबंध है, इसको आप याद रखोगे, भूलोगे बिल्कुल भी नहीं। अब हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स की। किसकी बच्चों, न्यूमेरिकल्स की, जो हमारे Board exam में बिल्कुल बिल्कुल इसी प्रकार से आने वाले हैं, ठीक है। तो आइए हम फर्स्ट न्यूमेरिकल को देखते हैं, बिल्कुल अच्छे तरीके से हल करते हैं। देखिए देखिए पहला न्यूमेरिकल क्या कह रहा है, किसी माध्यम में प्रकाश की चाल 1.5 पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड है। इस माध्यम से वायु में जाने वाली, इसी माध्यम से वायु में जाने वाली किरण के लिए क्रांतिक कोण कितना होगा। अब देखिए जो फर्स्ट मैं आपको वहां पर समझा रहा था वो सारी चीजें यहां पर समझ में आएगी। अब देखिए किसी माध्यम में प्रकाश की चाल इतना कह रहा है 1.5, और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो हम लोग देख रहे थे उसमें भी 1.5 ही आंसर लगाया था हमने, ठीक है। क्यों लगाया था, अब यहाँ पर रीजन आपको समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर नोट कर लेंगे गिवन क्या क्या दिया गया है। क्या करेंगे, गिवन हमें इसमें क्या क्या दिया गया है, ठीक है। अब देखिए यहां पर प्रकाश की चाल यानी कि वेग दिया गया, किसकी, प्रकाश की चाल, जबकि किसी माध्यम में, यानी कि जो माध्यम है उसमें, यानी कि अगर हम लिखें माध्यम में प्रकाश की चाल कितनी दी गई है, 1.5 पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर आठ मीटर पर सेकेंड, ठीक है। लेकिन हमें पता है वायु या फिर निर्वात की अगर हम बात करें, वायु या फिर हम अगर मेनली बात करें निर्वात की, ठीक है, में प्रकाश की चाल, उसको हम सी से डिनवर्ट करते हैं और लिखते हैं तीन गुणे दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड। ये मैंने आपको पहले भी बताया, फर्स्ट न्यू जो हमने वो सॉल्व कर रहे थे, सॉरी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, उसमें बताया था, ठीक है। अब इसमें हमें से पूछ क्या रहा है, उसमें मा-, इस माध्यम से वायु में जाने पर प्रकाश की किरण के लिए क्रांतिक कोण का मान क्या होगा। तो पहले सबसे पहले हम इसका अपवर्तनांक यानी कि एन निकाल लेंगे। तो अपवर्तनांक निकालने के लिए एन इक्वल टू हमने एक फार्मूला पढ़ा था सी अपॉन we, क्या था? सी अपॉन बी। अब सी का मान हमें पता है कितना दिया गया, तीन गुणे दस की घात आठ अपॉन बी का मान यही दिया गया, ये बी का मान मान लीजिए आप सी, सी अपॉन बी, ठीक है। अब ये कितना दिया गया, one point five into ten की पावर आठ। अब ये आठ से आठ तो हम कर देंगे डायरेक्ट कैंसिल, अगर यहाँ पर दशमलव हटाएंगे ऊपर जीरो बढ़ेगा, पंद्रह दूनी तीस, यानी कि एन इज इक्वल टू आ गया दो, दो आ गया, ठीक है। अगर अब वहीं पर इसी चीज़ की बात कर रहा था तो हमने आपको बताया तीन गुणे दस की घात आठ मीटर पर सेकंड प्रकाश की चाल होती है, तीन गुणे दस की घात आठ। अगर हम इसको दो से भाग कर देंगे तो वन पॉइंट फाइव ही आ जाएगा। इसी प्रकार से वहाँ पर वो ऑप्शन जो सही था वो one point five into ten की पावर आठ सही था, ठीक है, याद रखेंगे, ये नहीं कि सर ने गलत लगवा दिया, ऐसा ही था। अब हमने यहाँ पर अपवर्तनांक यानी कि एन का मान जो है वो हमने निकाल लिया है, ठीक है। अब एन का जब मान निकल गया ना, तो अब हम क्या करेंगे, क्रांतिक कोण का मान कितना होगा ये भी निकाल लेंगे, ठीक है। अब समझिए, अगर हम बात करें क्रांतिक कोण का मान कितना होगा, तो हमने एक सूत्र पढ़ा था N is equal to one upon sine C. अभी मैंने आपको एक संबंध सिद्ध कराया था उसमें, ठीक है। एन का मान है, साइन का हमें पता ही है, हम निकाल लेंगे। एन का मान कितना आया आपको भी पता है, तो हम निकालेंगे sine C is equal to, हमें क्या निकालना है, sine C is equal to क्या हो जाएगा, साइन सी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन अपॉन एन हो जाएगा। इसकी तिरछा गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा। अब देखिए वन अपॉन एन का मान आया है दो, एक बटे दो। अगर हम बात करें sine C is equal to एक बटे दो है, तो अगर हम बात करें एक बटे दो साइन कितने अंश का मान होता है, तो अगर हम बात करें साइन थर्टी अंश की तो मान होता है एक बटे दो, साइन तीस अंश का मान होता है एक बटे दो। तो अगर हम सी इज इक्वल टू कहें, अगर हम कहें C is equal to three D तीस थर्टी डिग्री आ गया, क्रांतिक कोण का मान जो होगा बच्चों वो सॉरी यहाँ पर देखिए कह रहा है क्रांतिक कोण का मान कितना होगा, यानी कि क्रांतिक कोण का मान जो होगा तीस अंश होगा, यानी कि तीस डिग्री होगा। साइन तीस अंश का मान होता है एक बटे दो, तो साइन तीस का मान एक बटे दो यानी कि तीस हो गया, ठीक है। और, और सी इज इक्वल टू हमारा आ गया तीस अंश वन अपॉन साइन, या सी इज इक्वल टू हम कहेंगे one up sine C is equal to कहेंगे एक बटे दो, या फिर हम सी इज इक्वल टू कहेंगे तीस अंश हमारा आ गया। यही हमसे पूछा गया था, अच्छे से समझ लीजिए, ध्यान से इसको नोट भी कर लीजिए, ठीक है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट न्यूमेरिकल क्या है। देखिए देखिए क्वेश्चन नंबर दो न्यूमेरिकल क्या कह रहा है कि कांच के एक प्रिज्म का अपवर्तनांक वन पॉइंट सिक्स फाइव तथा प्रिज्म के अपवर्तन कोण, अपवर्तक कोण जो दिया गया पाँच अंश है, तो अल्प न्यूनतम विचलन कोण ज्ञात कीजिए, यानी कि न्यूनतम विचलन कोण की बात कर रहा है, हमको निकालना है। तो सबसे पहले हम नोट करेंगे हमें क्या क्या दिया गया गिवन।
यानी कि सूत्र में हमें क्या क्या दिया गया है। तो देखिए यहाँ पर प्रिज्म का अपवर्तनांक, इसको हम लिखेंगे यहाँ पर एम से, क्या है एम इज इक्वल टू, एम भी लिख सकते हैं हम, एन भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। या एन लिखिए, क्या एन लिख लीजिए, चलो कोई दिक्कत नहीं, एन लिख लीजिए आप। कितना है वन पॉइंट सिक्स फाइव कामा अल्पतम विचलन कोण यानी कि ए इक्वल टू दिया गया हमें पाँच अंश, ठीक है। और हमसे क्या पूछ रहा है, न्यूनतम विचलन कोण ज्ञात कीजिए, यानी कि comma delta M equal to question mark हमसे पूछ रहा है। लेकिन हमने एक सूत्र क्या पढ़ा था, याद कीजिए, मैंने आपको सूत्र पढ़ाया था न्यूनतम विचलन कोण का, delta M is equal to, बच्चों ये डेल्टा बना है, ठीक है, डेल्टा बना लेना, नहीं बन रहा सही, क्या होता है one minus A N minus one, ठीक है, इंटू में क्या लिखते थे हम, ए लिखते थे, one N minus one into A लिखते थे। ए हमारे पास क्या था बच्चों, सूत्र, इससे हम क्या करेंगे, इसका मान निकाल लेते थे। तो आइए हम डेल्टा, डेल्टा ए का, डेल्टा एम का मान निकालते हैं। देखिए क्या कह रहा है, एन का मान हमें दिया गया one point six five minus one, भाई एन का मान इतना है, माइनस वन तो माइनस वन रहेगा, ठीक है, इंटू ए का मान हमें दिया गया पाँच, ठीक है। अगर इससे माइनस को बंद कर देंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, सॉरी जीरो दशमलव सिक्स फाइव बचेगा, इंटू पाँच बचेगा, ए वाला जो है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब पाँच बचा, अब इसकी हम पाँच की गुणा कर देंगे, क्या हो जाएगा, पच्चम पच्चीस के पाँच हासिल के दो, पाँच छक्का तीस और दो बत्तीस, क्या हो गया बत्तीस। लेकिन अब हमें यहाँ पर दशमलव भी तो लगाना, कितनी संख्या के बाद, दो संख्याओं के बाद, यानी कि तीन दशमलव दो पाँच आ रहा है। क्या यही डेल्टा एम का मान है, किसका, डेल्टा एम का मान कितना आ गया, न्यूनतम विचलन कोण कितना आ गया, तीन दशमलव दो पाँच, ये आ गया। इसी प्रकार से आपको न्यूमेरिकल को हल करना है, ठीक है। अब एक important, very most important numerical है जिसको अब हम लोग हल करेंगे, ठीक है। पहले आप समझ लीजिए इसकी एक एक चीज को। देखिए क्वेश्चन नंबर तीन को पहले आप ध्यान से पढ़िए, फिर इसको समझिए, क्योंकि ये थोड़ा टफ क्वेश्चन है और Board exam में आया तो कई बार है, ठीक है। देखिए कह रहा है, समझिए क्वेश्चन को पहले, लैंग्वेज। एक वन पॉइंट फाइव अपवर्तनांक वाले, एक वन पॉइंट फाइव अपवर्तनांक वाले अवतल लेंस की, अवतल लेंस की वायु में फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर, अवतल लेंस है उसकी वायु में फोकस दूरी यानी कि एयर में फोकस दूरी जो है 20 सेंटीमीटर है। इसे 1.6 अपवर्तनांक वाले द्रव में रखे जाने पर, यानी कि इसको अगर 1.6 अपवर्तनांक वाले हम द्रव में रख देते हैं, रख जाने पर लेंस की फोकस दूरी हमें ज्ञात करना है एवं इसकी प्रकृति बताना है। यानी कि वायु की तो कंडीशन क्लियर है, लेकिन इसको हमें बताना वायु में फोकस दूरी तो इसकी 20 सेंटीमीटर है जब अपवर्तनांक 1.5 है, लेकिन अपवर्तनांक इसका कितना कर दिया जाता है 1.6, और इसको द्रव यानी कि लिक्विड में, एल मतलब होता है लिक्विड में रख दिया जाता है, तो इसकी फोकस दूरी में बतानी है। तो समझिए पहले हम वो चीज़ें नोट कर लेते हैं जो इसमें दी गई हैं यानी कि गिवन की गई हैं।
ताकि हमें मान रखने में आसानी हो जाएगी। ठीक है, क्या दिया गया है देखिए, अगर हम बात करें 1.5 तो अगर हम बात करें वायु के सापेक्ष इसका ए एन जी दिया गया है, ए एन जी यानी कि वायु के सापेक्ष कांच का जो अपवर्तनांक दिया गया है वो 1.5 दिया गया है। ठीक है, हमें पता है। लेक-, लेकिन और हमें क्या दिया गया, हमें लिक्विड यानी कि द्रव के सापेक्ष अपवर्तनांक कितना दिया गया है, 1.6 दिया, सॉरी 1.6 दिया गया है। ये दोनों चीज़ें दी गई हैं। लेकिन एफ ए वायु में फोकस दूरी हमें दी गई 20 सेंटीमीटर, लेकिन एफ एल हमसे पूछा गया यानी कि लिक्विड में फोकस दूरी वो हमसे पूछी गई है। ठीक है, इतना कुछ दिया गया, इतना हमसे पूछा गया। अगर हम इसको हल करेंगे तो सबसे पहले हमें यहाँ पर चाहिए होगा, वो चाहिए होगा एन का मान। यहाँ पर हम क्या करेंगे, कुछ कंडीशंस में द्रव में डुबोने पर हमें इसका अपवर्तनांक फोकस दूरी भी निकालनी है। अब वो हम कैसे निकालेंगे वो सारी चीज़ें आप समझिएगा। तो इसके लिए आपको एक सूत्र पता होगा, मैंने आपको सूत्र पढ़ाया था, one upon F is equal to N minus one, ये सूत्र into one upon R one minus one upon R two, ये सूत्र मैंने आपको पढ़ाया। ठीक है, तो इसी सूत्र से हम इसका मान निकालेंगे और मान रखेंगे भी। ठीक है, इसी सूत्र में अगर हम मान रखते हैं, ठीक है, तो वन अपॉन एफ जो है वो तो हमें दिया गया है, कितना दिया गया है, 20। देखिए अगर हम इसको काट दीजिए क्या हो जाएगा, वन अपॉन एफ का मान हमें कितना दिया गया, 20 मान लीजिए। ठीक है, एन का मान हमें पता है कितना होता है और हमें दिया गया भी है, कितना है, 1.5, 1.5 माइनस वन, क्योंकि ये माइनस में वन लगा, into one upon R one minus one upon R two, ये हमें निकालना है। ठीक है, अगर इसकी हम गुणा कर देना इसकी चीज, तो अगर वन अपॉन बीस इजक्वल टू क्या बचा है, देखिए यहाँ पर अगर हम एक दशमलव पाँच से एक घटा देंगे तो दशमलव पाँच ही बचेगा, जीरो दशमलव पाँच या दशमलव पाँच। ठीक है, इंटू में हमें ये जो मान दिया गया है तो लिखना ही है, one upon R one minus one upon R two, sorry ऐसे करिए आर टू है। ठीक है, ये तो हमें दिया गया ना, इससे कोई दिक्कत नहीं। अब हम इसकी अगर गुणा कर दें तो हमारे पास एक समीकरण बन जाएगा। देखिए अगर हम चाहें, अगर इसी को one upon R one minus one upon R two is equal to क्या हो जाएगा, देखिए वन अपॉन बीस है, ठीक है, ये वाला कोई दिक्कत नहीं, इंटू ये जो है क्या, ये जो हो जाएगा, ये जो वन वन पाँच है इधर आएगा तो किस में हो जाएगा माइनस, तो वन अपॉन ट्वेंटी, इसको माइनस का चिन्ह यहाँ पर लगा दीजिए, इंटू क्योंकि ये गुणा में जाएगा तो गुणे जीरो दशमलव पाँच हो जाएगा। ठीक है, अगर इसी को हम हल कर देंगे तो एक दशमलव बीस पंचे सौ यानी कि दस आ जाएगा।
इसको हम करेंगे इक्वेशन नंबर वन, यानी कि समीकरण नंबर वन बना लेंगे। क्यों? अब देखिए एक बात समझ लीजिए, हो सकता है आपको समझ में ना आ रहा हो क्योंकि हार्ड क्वेश्चन है थोड़ा। देखिए फिर एक बार ऊपर से समझिए, हमें एन का मान दिया गया one point five, A N G या एन का मान आप समझ लीजिए, ठीक है, ये इतना दिया गया 1.5, इससे इतने को घटाएंगे तो इतना बचेगा। अब हम क्या करेंगे, one upon R one minus one upon R two को बाहर करेंगे और एक बट्टे बीस तो अपनी जगह पर रहेगा, लेकिन ये one upon one zero point five जो है इधर जाएगा तो एक बट्टे यानी कि ये, ये जो इधर जाएगा तो माइनस क्या हो जाएगा, जो माइनस हो जाएगा तो इसकी गुणा होगी ना, नीचे नीचे वाले की गुणा हो जाएगी, ऊपर की ऊपर हो जाएगी, ठीक है, तो कितना हो जाएगा दस, ठीक है। अब इसको हमने मान लिया समीकरण एक। अब हम इसको क्या करेंगे, जो लेंस हो गया यानी कि इसकी जो त्रिज्याएं हैं वो आ गई। अब हम क्या करेंगे, इसको अब वायु सॉरी द्रव में डुबोएंगे लेंस को, किसमें, द्रव में। देखिए अब इसके आगे सॉल्व करेंगे हम। देखिए जब इसके आगे सॉल्व करेंगे, अब हमें क्या चाहिए, लेंस को अब जब अगर हम द्रव में डुबो रहे हैं तब हमें फोकस दूरी चाहिए ना। अब हम क्या करेंगे, लेंस को द्रव में डुबोएंगे, किसमें, लेंस को द्रव में डुबोने पर, अगर हमने लेंस को द्रव में डुबो दिया, ठीक है, मान लीजिए अब हम लेंस को द्रव में डुबो रहे हैं तो L N G equal to हो जाएगा A N G, A N G divide by A N L, यानी कि वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक, वायु का अपवर्तनांक यानी कि लिक्विड के सापेक्ष और लिक्विड का सापेक्ष, लिक्विड का अपवर्तनांक कांच के सापेक्ष, ठीक है, ग्लास, ठीक है, जी फोर ग्लास होगा, ए फोर एयर होगा, एयर फोर लिक्विड होगा, ठीक है, एल फोर। अब हम इसमें मान रखेंगे, किसका मान रखेंगे, हमें ए एल पता है, आपको ए एन एल आपको पता होना चाहिए कितना होता है, वन पॉइंट सिक्स है, हमें दिया गया, ठीक है, ये हमें पता भी है और दिया गया भी है, एक तरीके से मान लीजिए पता होना चाहिए क्योंकि इसी के बराबर होता है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसका मान निकाल लेना है भाई। जब हम इसका मान निकाल लेंगे किसका, एल एन जी का। अब ए एन जी हमें पता है कितना होता है, जो ऊपर लिखा है वन पॉइंट फाइव। अब A L L A N L यानी कि लिक्विड का वायु के सापेक्ष वन पॉइंट सिक्स है। अब अगर हम बात करें तो one point five divide by one point six हो जाएगा। भाई इसका मान वन पॉइंट सिक्स दिया गया, हमने रख दिया। ए एन जी हमें पता है दिया गया था ऊपर जो है इतना होता है, या हमने यहाँ पर मान रखा था, देखिए A N G equal to हमने लिखा था वन पॉइंट फाइव यू था हमें। अब हमें दो मान आ गए हमारे पास, दो मान आ गए, एक मान आ गया, इसको इक्वेशन नंबर दो अगर हम डाल दें कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब हमारे पास ए एन जी निकल आया। अब हम इसी से पूरा सूत्र यानी कि अब हमारा सूत्र मेन तरीके से लगना शुरू हुआ। अब हम जो क्वेश्चन है यानी कि जो सवाल है उसको हल करना बिल्कुल अब शुरू किया। अभी तक हम उसके मान इकट्ठे कर रहे थे, यानी कि केस अब सॉल्व होगा, अभी तक हम उसका जो थे सबूत इकट्ठे कर रहे थे। अब देखिए यहाँ से ध्यान से समझिए। अब देखिए अगर हम मान लें जो हमारी नई फोकस दूरी आएगी, क्या नई फोकस दूरी, उसको अगर हम एफ एल मान लें, कोई दिक्कत, ये बच्चों एल है, एफ एल, कोई दिक्कत नहीं, तो वन अपॉन एफ एल हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हमने पहले लिखा था एन माइनस वन, अब की लिखेंगे L N G minus one, क्या लिखेंगे, L N G minus one, और कोई दिक्कत नहीं, one upon R one minus one upon R two, वो सब सेम ही रहेगा, ठीक है। वन अपॉन एफ एल हम अब किसे निकाल, इसको हम निकाल रहे हैं, ठीक है। एल एन जी का मान हमारे पास कितना आया, एक बटे पाँच डिवाइड बाई एक बटे सिक्स माइनस वन, यही तो है, माइनस में वन ही रहेगा। अब हो जाएगा इंटू में one upon R one minus one upon R two, ठीक है। अब हमें यहाँ से देखिए हल करना है, सॉल्व करना है इसके आगे का, देखिए, ठीक है। अब देखिए one upon F L is equal to one point five into divide by one point six minus one, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर समझिए ध्यान से, इसको इधर कर लें, इसको इधर, ठीक है। ये बच्चों ये मत समझना इसके माइनस में, पूरे के माइनस में ना, या चाहे तो आप इसको नीचे लगा लीजिए, ठीक है, वन है जो इसके दोनों के माइनस में है, ठीक है। अब हमने इससे पहले इसका मान निकाल चुके हैं, देखिए इधर देखिए one upon R one minus one upon R two equal to हम निकाल के चुके हैं एक बटे दस माइनस के, एक बटे दस निकाल चुके हैं, किसका है, माइनस का एक बटे दस, ठीक है, हम निकाल चुके हैं। अब यही मान अगर हम यहाँ पर रख दें, माइनस एक बटे दस किसकी जगह पर, R R one minus R minus one upon R one minus one upon R two की जगह पर ये मान रख दिया, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे, इसीलिए हमने मान बच्चों वहाँ पर निकाले थे ताकि अब हमें सॉल्व करने में आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो one upon F L is equal to क्या हो जाएगा, अब देखिए मेन सूत्र यहाँ से चालू हो गया है। देखिए अगर अब हम इसको यहाँ पर एलसीएम लेकर हल करेंगे ना तो आप लोग कर लेना, ठीक है। हम यहाँ पर आपको मान बता दे रहे हैं दस, इसका देखिए अगर हम एलसीएम लेके हल करेंगे तो जीरो माइनस जीरो दशमलव वन, इसका एलसीएम लेंगे तो एलसीएम तो इतना ही रहेगा, वन पॉइंट सिक्स ही रहेगा ना, तो इतना आ जाएगा, ठीक है। इनटू में हमें क्या दिया गया, one minus one upon ten दिया गया, ठीक है। अब इन दोनों का हम हल कर लेते हैं। इन दोनों को अब अगर आप हल करेंगे तो माइनस जो माइनस जो माइनस माइनस होगा कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। एक दशमलव से इस दशमलव को भी हम कैंसिल कर देंगे। अगर हम इसकी गुणा करते हैं देखिए तो आ गया एक बटे सोलह गुणे एक बटे दस, इतना ही तो बचा हमारे पास। माइनस दोनों के कैंसिल हो गए, माइनस से माइनस कैंसिल, दशमलव से दशमलव, कोई दिक्कत नहीं हुई। अब यहाँ पर देखिए One upon F L is equal to बचा एक बटे सोलह दशमलव एक सौ साठ, ठीक है। एफ एफ ई की F L is equal to क्या हो जाएगा, एक सौ साठ हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा मेनली आंसर आ गया। यानी कि जो क्वेश्चन सूत्र हमसे क्वेश्चन में पूछ रहा था क्या, यानी कि लेंस की फोकस दूरी बताइए, तो कितनी आई है, एक सौ साठ आई है, किसमें, पॉजिटिव में आई है। तो अब इसकी क्या कहता था, प्रकृति बताइए। तो अब इसकी प्रकृति अगर आप प्लस में आती है तो आपको पता होना चाहिए किसकी तरह होगा, उत्तल लेंस की तरह। किसकी, उत्तल लेंस की तरह। इसकी प्रकृति कैसी होगी, उत्तल लेंस की तरह कार्य करेगा, ठीक है। तो सारे न्यूमेरिकल समझ में आ गए, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है, इसको आप ध्यान से नोट कर लेना। अब हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेरिवेशन के ऊपर। देखिए बच्चों, इंपॉर्टेंट डेरिवेशन जो हमारे Board exam में कई बार आ चुके हैं। एक तो आपको लेंस का सूत्र स्थापित कीजिए, जो हम उस समय से बात कर रहे हैं जिस सूत्र की बार बार one upon F equal to N minus one upon R one minus one upon R two, ये कैसे आता है इसको आपको सिद्ध करना है। इसी को हम लेंस का सूत्र कहते हैं। और ये 2007 में आया, 9 में, 15 और 18 में आया हुआ है Board exam के अंदर, ठीक है। अब आप नेक्स्ट आपको डेरिवेशन जो तैयार करना है, परस्पर संपर्क में रखे दो पतले लेंस। यदि परस्पर संपर्क में अगर दो पतले लेंस रखे हैं तो उनकी फोकस दूरी कैसे निकालेंगे। तो एक हमने सूत्र जिसमें सूत्र आता है one upon H equal to one upon F one plus one upon F two या one upon minus one upon F two, ठीक है। ये वाला सूत्र आपको सिद्ध करना है, ठीक है। फिर आपको पढ़ लेना है दूरदर्शी और सूक्ष्मदर्शी के बारे में, बिल्कुल ए टू जेड पढ़ लेना है दोनों की, आवर्धन क्षमता सारा कुछ इसमें याद कर लेना है। अब देखिए चौथा डेरिवेशन है, किसी प्रिज्म के लिए उसके पदार्थ के अपवर्तनांक का व्यंजक न्यूनतम विचलन की स्थिति में ज्ञात कीजिए। आप कहेंगे सर इसमें हमें सूत्र कौन सा सिद्ध करना होगा, तो मैंने आपको एक सूत्र पता होना चाहिए, एन इजुकल टू हम सिद्ध करते थे A A plus delta M divide by two into, इसके में बटे में होता क्या था ए बाई टू, एक बटे दो, ठीक है। यही जो हम सिद्ध करते थे, यानी कि इसी सूत्र को आपको स्थापित करना है, ठीक है। इसी में जब आप स्थापित करेंगे तो लास्ट में ये भी सिद्ध हो जाता था N minus one into A, जिस पर हम इससे पहले न्यूमेरिकल को लगा चुके हैं, ठीक है। तो ये सारे डेरिवेशन आपको तैयार कर लेते हैं और इस चैप्टर में इससे अलग कुछ नहीं आएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी है। आई होप आपको हमारा वीडियो पसंद आया। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, अगर आप लोग चैनल पर नए विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आपको कोई डाउट कोई भी क्यूरी रहती है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में आकर तुरंत कमेंट करेंगे, हम उसका सोल्यूशन आपको हंड्रेड परसेंट प्रोवाइड कराएंगे, हम और हमारी टीम। तो आप लोग पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।